EVM पर सवाल उठाने वालों को सुप्रीम जटका लगा है देश में चुनाओ EVM से ही होगे बैलेट पेपर से चुनाओ की बांग खारिश हो गई है सुप्रीम कोटने हैं फैसले में साप कर दिया है कि मतदान EVM मशीन से ही होगा EVM वीवी पैट का सौफीस दी मिला नहीं किया जाएगा 45 दिनों तक वीवी पैट की परची सुरक्षित रहेगी ये परचियों उमीदवारों के हस्ताक्षर के साथ सुरक्षित रहेगी चुनाओ के बाद सिंबल लोडिंग यूनिट को भी सील कर सुरक्षित किया जाएगा कैंडिडेट के पास रिजल्ट के बाद EVM के माइक्रो कंट्रोलर प्रोग्राम की जांच कराने का विकल्फ होगा रिजल्ट के साथ दिनों के अंदर ही कैंडिडेट जांच करवा पाएंगे वीवी पैट वेरिपिकेशन का खर्चा उमीदवारों को खुदी उठाना होगा ऐसा गहरा जटका दिया है कि उनके सारे सपने चूर चूर हो गए की बैलट पेपर वाला पुराना दोर वापस लोट करके नहीं आएगा कोट ने फैसले में कहा कि किसी सिस्टम पर आख मूद कर आविश्वास करने से संदे पैदा होता है लोकतंत्र का मतलब विश्वास और सोहार्द बनाए रखना है 88 सीटों पर वोटिंग के बीच पियम मोदी ने बंगाल विहार यूपी में तीसरी राउंड का माहौल तयार किया पब्लिक रैली में विरोधियों की तुष्टी गरल वाली फाइल खुल पशिम बंगाल में मोदी का क्रेज सिर चड़कर बोल रहा है मालदा में मोदी के रोड शो में यही दिखा है दूसरे फेज की वोटिंग के बीच प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दुआधार प्रचार किया पशिम बंगाल टू यूपी वाया विहार मोदी ने तीसरे फेज के लिए माहौल तयार कर दिया है कॉंग्रेस द्वारा शिर्म मुसल्मानों को प्रात्पिक्ता दिये जाने की बात करता हूं तो कुछ लोग आग बगुला हो जाते हैं प्रचार कॉंग्रेस के इस जिद्धा को माल में रह करके समर्शन कर रहे हैं दूसरे चरण में 13 राजियों की 88 सीटों पर वोटर्स का फैसला इवियम में बंद हो गया है तीसरे चरण में 7 मई को 12 राजियों की 95 सीटों पर चुनाव होगा दूसरे चरण से मोधी ने चुनाव का मूड बदल दिया है तुश्टी करण पर जमकर अटैक कर रहे हैं दली में में मेर के चुनाव पर आमादमी पार्टी और विजेपी आदमें सामने आ गए आमादमी पार्टी ने आज सदन से सड़क तक हंगाम किया दिली में मेर का चुनाव टला तो यही तस्वीर दिखी MCD सदन में आमादमी पार्टी ने तखनिया दिखाई BJP को दलित विरोधी बताया ये संग्राम सदन से सडक तक भी पहुँच गया मज़र रॉब डेमोकरिसी वाला पोस्टर लहराया गया मेर चुनाव टाले जाने के लिए भी आमादमी पार्टी BJP को ही जिम्यदार बता रही है आज दिली में मेर और डुपटी मेर का चुनाव टै था लेकिन LG ने 25 अपरेल को एक नोटिस जारी किया और चुनाव कैंसिल हो गया 24 अपरेल को चुनाव आयोग ने मेर चुनाव की मंजूरी MCD को दी थी लेकिन पीटा सी नदिकारी पर पेच फस गया LG को पीटा सी नदिकारी की निउक्ती का प्रस्ताव सीम देते हैं लेकिन केजरिवाल जेल में है अरविन केजरिवाल के जेल जाने का असर दिखाई पढ़ने लगा है मेर और डुपटी मेर चुनाव टलना इसका एक्जामपल है तिहाड में केजरिवाल की हिल्थ को मैजिकल टीम मौनिटर कर रही है जेल से बाहर पाती के लिए केजरिवाल का काम उनकी पत्नी ने Aladdin केजरिवाल की हिल्थ पर नजर रखने के लिए गठित मेडिकल बोड की टीम एक्टिव है दिली के सेम अरविन केजरिवाल को तिहाड में सुबा शाम इंसुलिन की डोस दी जा रही है तियार प्रशासन और मेडिकल बोर्ट की टीम मिलकर केजरिवाल की सेहत पर नज़र रख रही है उधर आम आदमी पार्टी ने एलेक्शन कैम्पेन के लिए प्लान बी रेडी कर लिया है केजरिवाल की गैर मौझूदगी में उनकी पतनी सुनीता केजरिवाल ने कमान समहाली है कल से सुनीता केजरिवाल राजनीती में पूल एक्टिव हो जाएंगी आम आदमी पार्टी के लेक्शन कैम्पेन की बागडोर समहाल लेंगी अर्मिंद केजरिवाल जी की धरम पतनी सुनीता केजरिवाल जी खुद प्रचार में उतरेंगी सुनीता केजरिवाल 2020 के दिली चुनाव में भी एक्टिव नजर आई थी तब उन्होंने केजरिवाल के समर्थन में पर्चे बाटे थे लेकिन पती के जेल जाने के बाद पत्नी का रोल बदल गया है महरास्ट में कॉंग्रेस के मुस्लिम नेताओं की नाराज़गी पार्टी से बढ़ती जा रही है पांच बार के मंतरी नसीम खान ने कॉंग्रेस पर मुसल्मानों से बेवफाई का लेवल लगा दिया है महरास जेसे प्रोग्रामी राज़ी के अंदर 48 में से एक भी अलब संके को टिकिट नहीं तो कहीं न की समाज में ये बेचाईनी जरूर है और इस बेचाईनी को मैं आला कमान को ब्रीफ करूँ माविका सघाडी ने 48 सीटों में एक भी सीट पर मुसलिम कैंडिडेट नहीं दिया है 2019 में कॉंग्रेस ने साथ मुसलिम्स को टिकेट दिया था इस बारे एक भी टिकेट नहीं दिया गया नसीम खान के मुताबिक कॉंग्रेस अपने वादे से मुकर गई उन्हें भी टिकेट नहीं दिया गया महरास्ट में 12 फीजदी मुस्लिम आबादी है 48 में 4 सीटों पर 21 से 30 फीजदी मुसल्मान है कश्मीर में महबूबा मुफ्ती की टेंशन बढ़ गई है अनन्तनाग राजवरी सीट पर मतदान की तारीख बदल सकती है पांच राजनीतिक दलो और तीन निर्दलियों उमिद्वारों ने चुनाव आयोग को खत लिखा है खत में अनंतनाग राज़ौरी सीट पर चुनाव टालने की मांगी है सूत्रों के मताबिक चुनाव आयोग ने मुख सचिव से रिपोर्ट मागी है अनंतनाग राज़ौरी संसदी एक शेत्र में खराब सड़क और मौसम को चुनाव टालने की मांग काधार बनाया गया है पांच दलों ने कहा कि वो वोटर्स तक नहीं पहुच पा रहे लेकिन महभूवा मुफ्ती इसके पीछे साजिश का शक जता रही है आनंतनाग राज़ौरी लोगसबा सीट पर तीसरे चरण में साथ में को मतदान होना है बीजेपी ने सीट पर अपना कोई कैंडिडेट नहीं उता रहा यहां सीधा मुकावला नैशनल कॉंफरेंस और पीडीबी के बीच है